एशिया महादेश में अबस्तित नेपाल की रमणियता इसी बात से मापी जा सकती है कि यहाँ जिधर देखें उधर ही हिमालय वा पहाड़ियां दिखाई देती है सिमित रूप में रहा नेपाल का तराइभ भाग भी उतना ही चित्ता करशक है संसार की सबसे उची चोटी सगरमाथा के साथ साथ आठ हजार मीटर से अधिक उचे आठ हिमशिखर यहाँ है होती है धार्मिक तथा परेटक की यह द्रिष्टी से नेपाल में काफी विविदताएं हैं उन में से परेटकों के आकरशन का एक प्रमुख केंद्र यहां का माउंटेन फ्लाइट भी है विश्टो के सरवच शिखर सगरमाथा को नजदीक से देखने का एक उप्युक्त माध्यम है माउंटेन फ्लाइट क्योंकि जो परेटक पदियात्रा के दोरान सगरमाथा के आधार तक चल कर नहीं जा सकते वे हवाई जहाज 1900D, 1900C, J41 या तीन घंटे की हेलिकॉप्टर यात्रा से सगरमाथा सहित सभी हिम्शिखरों के निकट पहुँचकर वड़ी बारीकी से उसे निहार सकते हैं और आनंद ले सकते हैं हिमाली उड़ान का अनुभव लेने वाले प्राया सभी यात्रियों का कहना होता है कि उन्होंने स्वर्गी आनंद की अनुभूती प्राप्त की है जहाज के माध्यम से एकदम पास से इसे देखा जा सकता है और एक ही बार की यात्रा से कई हिम्शिखरों को कैमरे में कैद किये जा सकने के कारण हर किसी का मन तरंगित होड़ता है अक्सर यही अनुपम अनुभव प्राप्त करने के लिए पडोशी देश और अन्य देशों के फरेटक नेपाल को गंतब बेस्थल बनाने को लालाईत रहते हैं जिसे हिमालय की मोहिमी भी कही जा सकती है हिमाली उडान साफ मौसम वाले दिन सुबह साड़े छे से साथ बज़े के बीच शुरू होकर एक घंटे की होती है और ऐसी उडान करिब दस बज़े तक चलती रहती है अंगिनत हिम परवतों को बड़े साफ हुआ स्पष्ट देखा जा सकता है लेकिन इसका भरपूर आनंद उठाने के लिए कैमरा धूर्बीन जैसे साधन ले जाना भूलियेगा मत माउंटेन फ्लाइट करते समय खिड़की वाली सीट की व्यवस्था गैरिंटी के साथ की जाती है हिमाली उडान के तहट होटल से एरपोर्ट और हिमाली उडान उसके बाद वापस होटल तक लाने की सारी व्यवस्था पैकेज में ही समाविष्ट होती है हिमाली उडान करने के लिए इच्छुग परेटक किसी भी समय इमेल, ठैक्स या फोन से भी अपना यात्रा पैकेज बुक करवा सकते हैं इस हिमाली उडान यात्रा का बेवस्थापन गाठबंडू में रहे मोंतेरोसा ट्रेक्स एंड एक्स्पीडिशन प्राली ने किया है ऐसी हिमाली उडान तथा परेटकिये यात्रा कैलाश यात्रा के साथ ही परवता रोहन पद्यात्रा के बेवस्थापन में पिछले कई सालों से सक्रिये मोंतेरोसा ट्रेक्स एंड एक्स्पीडिशन आगामी दिनों में भी आपको इसी तरह की औविस्मरणिये यात्रा करव झाल झाल